So hey guys welcome back to my channel and guys आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को tatkal ticket से रिलेटेड कुछ बातों को बताने वाला हूं, जिस बातों को जानना बहुत ही जरूरी है यदि आप tatkal ticket बुक करते हैं। यहाँ पर मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि यदि आप tatkal ticket बुक करते हैं, आपका टिकट वेटिंग में चला जाता है, तो किस तरह से आप अपने टिकट को यहाँ पर कंफर्म कर सकते हैं, कितना चांसेस रहता है कि ताकि आपका tatkal ticket यहाँ पर कंफर्म हो जाए। सबसे पहला बात कि जब भी आप tatkal ticket बुक करें तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलता है book confirm berth are allotted, यानी कि इस ऑप्शन पर यदि आप टिक कर देते हैं तो आपका टिकट तभी बुक होगा जब आपका यहाँ पर कंफर्म सीट मिलेगा, तभी यहाँ पर बुक होने वाला है। ऐसे में आपका पेमेंट तो कट जाता है बट टिकट नहीं बुक हो पाएगा। तो ऐसे में भी आप घबराना नहीं है, आपको पेमेंट आपका तीन से चार दिन के अंदर रिफंड आ जाता है इस सिचुएशन में। अब बात करते हैं कि tatkal ticket वेटिंग में चला जाता है तो कितना तक कंफर्म होने का चांसेस रहता है। यदि आपका टिकट तीन या चार वेटिंग में जाता है, यदि कितना भी हार्ड रूट का टिकट हो, तीन चार यदि वेटिंग में चला गया तो समझ लीजिए कि वो तो कंफर्म हो जाएगा, तीन चार टिकट कंफर्म हो जाते हैं। और जो ज्यादा रूट बिजी नहीं रहता है, यानी कि नॉर्मली रूट रहता है, उसमें दस पंद्रह या बारह तक भी, यदि पंद्रह तक भी वेटिंग चला जाता है तत्काल में, जैसे कि TQWL में चला जाता है काल कोटा का वेटिंग लिस्ट, तो इसमें यदि आपका टिकट चला जाता है और इस कोटा में यदि आपका टिकट चला जाता है और ऐसे में कम बिजी रूट वाले स्टेशनों के बीच यदि आप यात्रा करते हैं तो ऐसे में आपको यहाँ पर कंफर्म होने के काफी चांसेस रहते हैं, कंफर्म हो जाते हैं। अब बात करते हैं कि इसके कंफर्म होने के लिए क्या क्या करना होगा। तो देखिए, यदि आप तत्काल, जैसा कि आप सभी को पता है कि tatkal ticket बुक करने के लिए एक दिन पहले tatkal ticket को बुक किया जाता है। यदि आपका tatkal ticket वेटिंग में चला जाता है तो आप चार्ट प्रिपेयर होने तक वेट करें। आप जिस भी स्टेशन से जाना चाहते हैं उस स्टेशन पर ट्रेन आने से चार या पांच घंटे पहले चार्ट प्रिपेयर होता है, तो चार्ट प्रिपेयर तक आप वेट करेंगे। उसके बाद अपने टिकट का स्टेटस, करंट स्टेटस चेक कर लेंगे, जिसके लिए ऑनलाइन भी पीएनआर नंबर डाल के चेक कर सकते हैं, पीएनआर स्टेटस सर्च करेंगे गूगल पे और वहां से भी चेक कर सकते हैं, या फिर IRCTC रेल कनेक्ट ऐप के अंदर भी जाके अपने टिकट पे क्लिक करके और वहां से करंट स्टेटस चेक कर सकते हैं। यदि आपका टिकट यहां से भी कंफर्म नहीं हो पाता है तो आपको टिकट कैंसिल करने की जरूरत नहीं है, तत्काल वेटिंग टिकट ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाता है, इसमें आपको कैंसिल करने की बिल्कुल जरूरत नहीं होती है। अब बात करते हैं कि क्या आप खुद से tatkal ticket को कैंसिल कर सकते हैं यदि तत्काल वेटिंग टिकट चला जाता है तो, तो हाँ, आप खुद से कर सकते हैं। यदि टिकट आपका वेटिंग में है तब आप कैंसिल कर सकते हैं, इसका पैसा आपको रिफंड मिलने वाला है। यदि आपने कोई tatkal ticket कटा है और वो टिकट वेटिंग में चला गया है, उसका करंट स्टेटस भी वेटिंग और आप चाहते हैं कि कैंसिल कर ले, तो ऐसे में आप कैंसिल कर सकते हैं, आपका पैसा रिफंड मिल जाएगा। जो कि चार्ज करता है साठ रुपए वेटिंग टिकट का चार्ज करता है वो कटेगा, और उसके साथ आपका जो पेमेंट चार्ज दस रुपए लगता है वो कटेगा, यानी कि सत्तर रुपए कटेगा। यदि आप स्लीपर क्लास का टिकट कल कोटा का बुक किए हैं और उसको कैंसिल कर रहे हैं तो इतना पैसा आपको कटने वाला है। उसके बाद बाकी सारे पैसे आपके तीन से चार दिन के अंदर आपके बैंक अकाउंट में रिफंड हो जाते हैं। और कई सारे लोगों का ऐसा सवाल है कि tatkal ticket यदि आप काटते हैं और tatkal ticket कंफर्म नहीं होता है तो इस सिचुएशन में कोई भी पैसा रिफंड नहीं मिलता है, तो ऐसा कोई बात नहीं है। tatkal ticket यदि कंफर्म होता है, उसको यदि आप कैंसिल करते हैं या फिर यात्रा नहीं करते हैं तो उसका पैसा आपको बिल्कुल नहीं मिलने वाला है यदि tatkal ticket कंफर्म हो जाए उसका बात कर रहे हैं। और बाकी सबके लिए ले चलते हैं IRCTC रेल कनेक्ट ऐप के अंदर। वहां से मैं आप लोग को बताता हूँ कोटा का वेटिंग जो टिकट होता है वो किस तरह से अपने आप कैंसिल हो जाता है, क्या उसका refund होता है या फिर नहीं होता है। इसके लिए ले चलते हैं ऐप में और वहां से मैं आप लोग को बताता हूँ। तो जैसा कि मैं यहाँ पर आप लोग को एक टिकट दिखा रहा हूँ, इसके लिए माई बुकिंग में जाएंगे, यहाँ कंप्लीट में जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सीपीआर टू सियालदह के लिए यहाँ पर टिकट बुक हुआ है और ये टिकट कैंसिल हुआ है। अब कैंसिल कैसे हुआ है ये मैं आप लोग को बता रहा हूँ। यहाँ पर वन एडल्ट है, स्लीपर क्लास का टिकट है और तत्काल कोटा का टिकट है, यहाँ पर देख सकते हैं। और ये सेकंड सीटिंग का टिकट बुक हुआ है जो कि जो कि सात मई को ये टिकट बुक हुआ है। इसके लिए यहाँ पर ट्रांजेक्शन आईडी देख सकते हैं, पीएनआर नंबर से इसका स्टेटस भी आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर नेम, इसके बाद यहाँ टिकट कैंसिल, टिकट स्टेटस में यहाँ कैंसिल हो रहा है। अब देखिए यहाँ पर कैंसिल किस तरह से हो रहा है। यदि मान लीजिए कोई भी टिकट बुक करते हैं तत्काल और वो वेटिंग में चला जाता है टिकट, तो ऐसे में आपको कैंसिल करने की जरूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाता है। यदि आपका टिकट कंफर्म नहीं होता है तो आप चार्ट प्रिपेयर होने तक इंतजार करेंगे। अब बात करते हैं कि पैसा कितना refund आता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये जो टिकट बुक हुआ है ये देख सकते हैं। सबसे पहला तो यहाँ पर आपको फेयर वगैरह देखने के लिए मिलेगा, टोटल फेयर। तो यहाँ पर यदि तत्काल वेटिंग टिकट कैंसिल होता है तो आपको यहाँ पर refund मिलेगा, लेकिन यहाँ पर सिक्सटी रुपये यानी कि साठ रुपये चार्ज कटेगा। और उसके साथ आप जो पेमेंट कर, जैसे मान लीजिए कि यदि आप कार्ड से पेमेंट करते हैं तो कार्ड से पेमेंट करने के लिए बीस रुपये एक्स्ट्रा चार्ज लगते हैं और यूपीआई से पेमेंट करने के लिए दस रुपये एक्स्ट्रा चार्ज लगते हैं। तो वो चार्ज आपको refund नहीं होगा, आपको सिर्फ टिकट का जो फेयर है उसमें से साठ रुपये कट के और refund होगा, यानी कि साठ रुपये और प्लस पेमेंट चार्ज यहाँ पर कट जाएगा और बाकी का पैसा आपका बैंक अकाउंट में तीन से चार वर्किंग डेज के अंदर आपका पैसा refund हो जाएगा। तो आपको घर पर आने की बिल्कुल जरूरत नहीं है और आपको यहाँ पर बिल्कुल नहीं सोचना है कि आपका पैसा यहाँ पर refund नहीं मिलेगा। तो I hope कि आप जान ही गए होंगे कि tatkal ticket को यदि वेटिंग में चला जाता है तो किस तरह से आप उसको क्या करना होगा। और इसके बाद यदि आप चाहते हैं कि तत्काल कोटा में यदि आपका टिकट बुक हो चुका है और करेंट स्टेटस में वो टिकट कंफर्म नहीं हुआ है, यानी कि जो आपका तत्काल कोटा में वेटिंग टिकट है वो कंफर्म नहीं हुआ है, तो आप उसे कैंसिल करना चाहते हैं तो कैंसिल कर सकते हैं। यदि इसके बाद भी यदि आपके मन में कुछ क्वेश्चन है तो आप comment में पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए इंटरेस्टेड टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।